सारांस का मतलब होता है कि किसी भी कहानी को या कोई भी विधा हो उसको जब हम छोटा करके लिखते हैं तो सारांस कहते हैं सारांस में हम सब्दों को कम कर देते हैं लेकिन जो कहानी में जो बात रहती है वो पूरी की पूरी आती है देखे सारांस आपको जानना इसलिए आवसेक है क्योंकि जब आप बोड की परिक्षा देने जाते हैं तो उसमें प्रश्ण तीन जो होता है वो गद्यांस पर ही आधारित होता है गद्यांस दिया रहेगा और उसमें कुछ नीचे अंडर लाइन रहती है रेखाय खीची रहती है और कहता है कि रेखांकित भाग की ब्याख्या कीजिए और देखिए गद्यांस को तभी आप अच् तो चलिए, मैं आपको छोटे में, मैंने कहानी को छोटे में लिखा है, और आपको मैं इस सारांस को सुनाता हूं, आप ध्यान से सुनिए और देखिए कि आखिए कि इस कहानी में क्या कहा गया है ममता रोहतास दुर्ग के मंत्री चूडा मड़ की अकेली पुत्री है जो बच्पन में ही विधवा हो गई है एक दिन सुबह अपने दुखों में डूबी हुई थी तब ही उसके पिता चूडा मड़ी उसके पास अपने दस सेवकों के साथ आ जाते हैं जिनके हाथ में बड़े बड़े थाल है उन सेवकों के हाथ में बड़े बड़े थाल है ममता यह सब देखकर पूछती है पिता जी यह सब क्या है जब ममता पूछती है कि पिता जी यह सब क्या है चूडा मड़ी सभी थालों के उपर से कपड़ा हटा देते हैं और मम्ता यह देखकर आश्यर चकित हो जाती है कि सभी थाल स्वर्ण आभूशन सोने से भरे हुए हैं। वह यानि मम्ता पूछती है, पिता जी यह सब क्या है, इतना सोना आया कहां से, चूड़ा मड़ी कहते हैं मम्ता से कि बेटी यह सब तुम्हारे लिए है। मम्ता कहते हैं हमारे लिए, चूड़ा मड़ी कहते हैं हाँ बेटी यह सब तुम्हारे लिए है। ममता कहती है लेकिन क्यों पिता जी चुडा मड कहते हैं क्योंकि अब सामंत वादवन्स का अंत समीप है सेर साह ने रोहितास का जो दुर्ग है उसके उपर आक्रमड कर दिया है और कभी भी इस पर अधिकार कर सकता है और फिर मेरा मंत्री पत जो है वो छीना जा सकता है चला हम गरीब हो जाएंगे इस पर मंता ने कहा पिता जी उन दीनों की विप्रदा के लिए इतना सब कुछ क्या इस पृत्री पर कोई भी हिंदू जिंदा नहीं रहेगा जो हम ब्राहमनों को भीक दे सके पिता जी ने पिता जी यह सब अनुचित है मंत्री ने कहा कि पिता जी सब गलत है मुझे कुछ भी नहीं मुझे कुछ भी नहीं चाहिए और तभी सेर साह का आक्रमण हो जाता है जिसमें चूडा मड़ी जो है वो मारे जाते हैं चूडा मड़ी मारे जाते हैं ममता के पिता मारे जाते हैं किन्तु ममता बचकर निकल भागती है और वारानसी में मौ चुके थे, वहीं एक जोपड़ी में ममता घर बना करके रहने लगती है, और इश्वर भक्ति में अपना समय बिताने लगती है, एक दिन वह इश्वर का साम का वक्त था, दिया जलाईत हुई थी, और कुछ इश्वर के पाट पड़ रहे थी, इस्वर के कुछ भजन कर रहे थी, तभी ये घायल व्यक्ति उसके पास आता है और कहता है, माता मुझे सरण चाहिए, ममता पूछती है, तुम कौन हो, उसने कहा मैं मुगल हूँ, और सेरसासे पराजित होकर घायल हो गया हूँ, गायल हो गया हूँ, रात बहुत अंधेरी है, वह मुगल सासा कहता है, रात बहुत अंधेरी है, मेरा घोड़ा भी ठक गया है, और मेरे साथी मुझसे छूट गये हैं, या बिछड गये हैं, मुझे रात भर के लिए आश्रे चाहिए, मुझे रात भर के लिए शाहरा चाहि ममता ने सोचा यह भी क्रूर है और सेर सहाभी क्रूर है। इसलिए पहले ममता सोचती है और मना कर देती है कि नहीं आसरे नहीं दे सकती। परंत वह सोचती है मैं एक ब्राहमडी हूँ और सरण में आये हुए को आशरे देना मेरा कर्तब भी है मैं अपने कर्तब को नहीं छोण सकती उसने घायल मुगल को जोपड़ी के अंदर रहने के लिए कह दिया और स्वयम वो दूसरे खंधर में चली जाती है और जब सुबह ह होती है तो ममता जो पत्थर से वो खंधर थे उनके दरार में से देखती है कि बहुत सारे बहुत सारे घुर सवार उसकी जोपड़ी के चारों तरफ घूम रहे हैं तब ही वह आदमी जोपड़ी के बाहर निकलता है और कहता है मिर्जा उस इस्त्री को ढूड़ो ममता बहुत डर जाती है वे सब उसे बहुत खोशते हैं लेकिन ममता वहाँ से भाग जाती है और उन्हें नहीं मिलती है इस पर वह ब्यक्ति कहता है कि मिर्जा मैं उस इस्त्री को कुछ दे नहीं सका वो जो मुगल था वो कहता है कि मिर्जा मैं उस इस्त्री को कुछ नहीं दे सका तुम उसका घर बनवा देना भोलना नहीं इस घटना को ये बहुत दिन बीट गए ना कोई घर बना ना कुछ हुआ और अब ममता 70 साल की एक बिध्वा है बुढ़ी हो गई है 70 साल की हो गई है उसकी तबियत बहुत खराब है और कुछ इस्तरियां उसे घेर कर बैठी है उसकी सेवा कर रही है ऐसा इसलिए क्योंकि ममत स्वयम हमेशा लोगों के दुखों में सेवा करती रहती थी तब ही अचानक एक घुरसवार आता है और कहता है कि मिर्जा ने जो चित्र बना कर दिया है उसके अनुसार यही वह जगह है लेकिन बुढ़िया तो मर गई होगी अब वो पूछे किस से कि एक दिन सहन साह हुमा हुमायु शप्पर के निचे आश्रे पाया था ममता को उसकी आवाज सुना आगए पड़ती है ममता ने उसकी आवाज को सुना और अपने पास बैठी हुई स्त mechanics से उसे बुलाने के लिए कहा वह घोड़सवार वही ममता के पास आया ममता ने कहा मैं नहीं जानती वह कौन था वह कोई मुगल समराड था या कोई साधार अणाद में पर एक दिन वह इसी जोपड़ी के निचे रहा इसी जोपड़ी में आराम किया था मैंने सुना था कि वह मेरा घर बनवाने के आग्या दे चुका है मैं आजीवन अपनी जोपड़ी के खोदे जाने के डर से भैभीत रही डरती रही अब मैं इस अपनी जोपड़ी को छोड़ कर जा रही हूँ तुम चाहि इस पर मकान बनवाओ या महल और इतना कहते ही ममता मर जाती है उसके प्राण पकेड़ू उड़ जाते हैं वहाँ पर एक भव्य बहुत बड़ा मंदिर का निर्माण किया गया और उस पर एक पत्थर एक सिला लेख लगवाया गया शिला लेख लगवाया गया और उस पर लिखा गया उस पत्थर पर लिखा गया सातो देशों के नरेश शहनशा हुमायू ने एक दिन यहाँ विश्राम किया था उसके पुत्र अकबर ने उसकी इस्मृति में यह गगन्चुम्भी मंदिर बनवाया है पर उस पर ममता का कहीं नाम नहीं था जब हुमायू ने कहा था कि यहाँ एक इसका बुढ़िया का घर बनवा देना तो हुमायू तो मर गया लेकिन जब उसके बेटे ने वहाँ पर मंदिर बनवाया तो वहाँ पर ममता का कहीं भी नाम नहीं था और यहाँ पर इस तरह से कहानी आपकी खत्म हो जाती है अब ये सारांश था कहानी का आप इसको एक दौवर सुनिये और फिर अपने आप से लिखने का प्रयास किजिए और फिर जब भी ब्याख्या आएग परिक्षा में तो आप आराम से कर ले जाएंगे क्योंकि ब्याक करेंगे